हुआ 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 है यह थोड़ी अलग किसम की वीडियो है और इस वीडियो का टाइटल है हुआ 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 है कि अब इस वीडियो को देखते हैं अगर आपको भी नहीं पता तो और उससे पहले अगर आपको इपशनत आए तो इस वीडियो को लाइट खरें करें मारे चैनल को सब्सक्राइब करें पॉट आपको पता है दुनिया के वो मशूर लोग जो हिंदू धर्म को मानते हैं इस लिस्ट में बड़े-बड़े हॉलिवुड स्टार्स से लेकर बड़े-बड़े बिजनसमें शामिल हैं कुछ लोग तो पूरी तरह से हिंदू धर् कर रहे हैं आज हम आपको ऐसी ही मशूर विदेशी हस्तियों के बारे में बताने वाले हैं सिल्वेस्टर स्टेलों जिनने आप रैंबो रॉकी जैसे मूविस के लिए याद करते हैं वो वैसे तो इसाई धर्म को मानते हैं लेकिन तकरीबन छे साल पहले जब उनके बेटे की मौथ हो गई तब वो डिप्रेशन में चले गए थे उन्हें लगता था उनके बेटे की आत्मा उनी के साथ है इसी से वो छुटकारा नहीं पापाए तो उन्होंने अपने बेटे का पिंडदान हरी द्वार में करवाया इसी के बाद से स्टेलों की आस्था हिंदू धर्म में और भी बढ़ गई आज भी स्टेलों यही बात बताते हैं कि वो अपने धर्म के साथ साथ हिंदू धर्म में भी उतनी ही आस्था रखते हैं माक जैकबग माक जैकबग को कौन नहीं जानता फेस्बुक जिसे आज आज आप इस्तेमाल करते हैं उसके फाउंडर और ओनर हैं माक लेकिन एक समय ऐसा था जब माक अपनी लाइफ से बहुत ज्यादा जाता है वहां कि लोग इस बात पर यकीन भी करते हैं वहां माक को जीवन का ग्यान मिला वहां से वापस जाने के बाद माक ने फेस्बुक को बनाया इसके माक कहँ शायद इसे बताने की भी जुरूरत नहीं है इतिहास खुद ही बताता है अब भी माक का हिंदू धर्म में आटूट जुडाव है वा यार स्टीव जॉब्स स्टीव जॉब्स एपल कमपनी के जनक आज एपल कमपनी और आईफोन का नाम ही चलता है उसके जनक स्टीव जॉब्स भी हिंदू धर्म से बहुत ज़ादा प्रभावित थे 2011 में उनकी मौत हो गई उससे पहले वो अपने जीवन में हिंदू धर्म की परमपराओं को मानते थे मार्क जैकबब को करोली बाबा से मिलने को भी स्टीव जॉब्स नहीं कहा था दोनों ही उस हनुमान मंदिर में जा चुके थे और आज दोनों के नाम के आगे एक महान सक्सेस नजर आती है इन्हें आप शायद वुल्वरीन के नाम से भी जाते हैं वो भी हिंदू धर्म से बहुत ज़ादा प्रभावित है शायद इसी लिए वो भारत का बहुत ज़ादा सफर करते हैं वो उपनिशाद और श्रीमत भगवत गीता को बहुत ज़ादा पड़ते हैं और उन्हें ज़ादतर अपने ही साथ रखते हैं आपको शायद पता नहीं होगा हुज जैकमेन क्रिस्चन है लेकिन अपनी वेडिंग रिंग पर उन्होंने संस्कृत में श्लोक भी लिखवाया हुआ है वो अपने विनम्र स्वभाव को ही हिंदू धर्म से सीखा मानते हैं रॉबर्ट डॉनिशाद रॉबर्ट किसी इंटोड़क्शन के मोताज नहीं है आइरन मैन को कौन नहीं पहचानता वो बुद्ध धर्म को अपना चुके हैं और इसे हिंदू धर्म का ही हिसा मानते हैं इसी के साथ वो हरे कृष्णा मूव्मेंट के भी बड़े फॉल्वर हैं रॉबर्ट जन्व से यहूदी धर्म को मानने वाले थे लेकिन जीवन के लक्ष और मोक्ष के रास्ते को जानने के बाद वो बुद्ध धर्म को मानने लगे वो श्री कृष्ण के जीवन और आइडियोलोजी से भी बहुत जादा प्रभावित हैं आज रॉबर्ट सबको यही बताते हैं कि जीवन में एक बार यह ग्यान हासिल करना भी हर किसी के लिए बहुत ज़रूरी होता है यह सिर्फ चंद नाम हैं जो हिंदू धर्म से प्रभावित हुए हैं या हिंदू धर्म अपना चुके हैं वरना यह संख्या लाखों में है जो हिंदू धर्म के ज्यान को जानने के बाद इसे अपना रहे हैं दोस्तो अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स यहां के नाम सुना कि करोली बाबा अच्छी कहां पर है उत्राखंड में काफी नाम कामने दा रोग कासी मानते हैं जाना जाएंगे हम भी वहां पर कभी मोचा लगा तो और सच मैं मुझे तो आइरेन मैन, यह सारे बड़े बड़े सेले और यह नहीं कोई छोटे मोटे बड़े बड़े बॉलवरीन, चेर और को अब दूगबर, एपल वाले, स्टीव जॉब्स और वो सबसे पहले जो पता है वो एक्सपेंड़ेबल्स, एक्सपेंड़ेबल्स, रैंबो वाले यार सच मुझे तो काफी शॉक भी लगा यह जानके, और काफी खुशी भी हुए कि हमारा धर्म यह वहां पर सैल रहा है, और हमें तो यह काफी पसंद आई वीडियो और अगर आपको पसंद आई तो इस वीडियो को डाइज ज़रूर करें, हमारे चैनल को सब्स्क्रेब करें और और सजेशन के मैं दोग से जबूर दीचिए, मिल्स तेहली वीडियो मैं तशक लिए